हलो स्टूरेंट्स कैसे हो आप लोग आज हम पढ़ने वाले हैं चेप्टर नमबर थर्टीन जिसका नाम है थ्रू ग्राणपाज आईज एक बच्चा है जिसका नाम है जोन, जोन की दादा जी ग्राणपा देख नहीं सकते मतलब वो ब्लाइंड है इस चेप्टर में जोन की द्वारा बिताया गया पूरा एक दिन दिया हुआ है सुबह उठने से लेकर रात सोने तक ये दिन जोन अपने दादा दादी की घर में बिताता है और समझने की कोशिस करता है कि उसके दादा जी उस घर को और दूसरी चीजों को कैसे देखते हैं मतलब कैसे समझते हैं और अपने दादा जी की नजरिये से जोन भी चीजों को समझने की कोशिस करता है चीजों को देखने की कोशिस करता है जोन सुबह सूर्य की रोशनी को देख कर उठता है लेकिन उसके दादा जी सूर्य की गर्मा हट को महसूस करके सुबह होने का अंदाजा लगाते हैं और उठते हैं सुबह उठकर जोन अपने दादा जी की कमरे में जाता है जोन के दादा जी पहले से ही जगे हुए थे और बेट के बगल में सुबह की एकसरसाइज कर रहे थे उनको देखकर जोन भी आँखे बंद करके एकसरसाइज करने की कोशिस करता है लेकिन वह एक तरफ गिर जाता है जोन पूचता है कि दादा जी दादी कहा है दादा जी कहते हैं कि आँखे बंद करके सुनो जोन आँखे बंद करता है और सुनता है कि नीचे वाले फ्लोर से बरतनों की आवाज आ रही है नीचे वाले फ्लोर पर रसोई है दादी जी वहाँ सुबह का खाना बना रही थे जोन और उसके दादा जी सुबह का खाना खाते हैं और सेलो एक म्यूजिक इंस्टुमेंट बजाते हैं कुछ देर बाद में दादा जी दादा जी की मुर्ती बनाने के लिए कुछ मिट्टी लाते हैं और दादा जी को स्थर रहने के लिए कहती है मुर्ती पूरी होने के बाद में दादा जी उसको अपने हाथों से महसूस करते हैं और कहते हैं कि ये तो मेरे जैसी ही लग रही है इसके बाद में जॉन और उसके दादा जी नदी किनारे जाते हैं और दादी दो पहर का खाना पनाते है दो पहर का खाना खाने के बाद तीनों बुक्स रीड करते हैं रात का खाना खाने के बाद सभी टीवी देखते हैं दादा जी सुनते हैं रात होने पर सब सो जाते हैं अंधेरा होने पर जोन अपनी दादा जी की तरह चीजों को सुनता है घर के चर्मराने की आवाज, पेड के पत्यों के सरसराने की आवाज, हंसों की आवाज, सब सुनता है और दादा जी किस तरीके से चीजों को सुनते हैं, महसूस करते हैं, देखते हैं, उस चीज को समझने की कोशिस जौन करता है यह है इस चेप्टर की समरी, अब हम इस चेप्टर को line by line read करेंगे Of all the houses that I know, जितने भी घर मैं जानता हूँ, I like my grandpa's house the most, the best उनमें से मैं सबसे ज़्यादा अपने दादाजी का घर है, उसको पसंद करता हूँ My friend Peter has a new glass house, मेरा दोस्त है Peter, उनका घर है जो कि glass house है, सिसे का बना हुआ घर है With pebble path gardens, और उस घर में pebble path वाले gardens है Maggie lives next door, अगले ही घर में Maggie रहती है in an old wooden house, और उनका घर है, वो एक wooden house है With card doors, और उसके जो doors हैं, वो नका सी दार है, नका से उनके उपर की हुई है And brass door knobs, और उसके जो door knobs हैं, गेट को खोलने के लिए जो knobs हैं, वो पीतल की बनी हुई है They are fine houses, ये जो घर हैं, पीटर का और मेगी का, ये जो घर हैं वो बहुत ही अच्छे हैं, fine हैं But grandpa's house is my favorite, लेकिन दादा जी का खर मेरा favorite है Because I see it through grandpa's eyes, क्योंकि जब मैं दादा जी की घर जाता हूं, तो उस घर को दादा जी की आँखों की तरह से ही देखता हूं Grandpa is blind, मेरे दादा जी हैं, वो blind हैं, देख नहीं सकते He doesn't see the house the way I do, जिस तरीके से मैं घर को देखता हूं, वैसे दादा जी उस घर को नहीं देखते He has his own way of seeing things, उनका खुद का एक तरीका है जिस से वे चीजों को देखते हैं In the morning, the sun pushes through the curtains into my eyes, सुबह है, सूरी मेरी आँखों में आता है, कर्टन से जहांकते हूई जो परदे लगे हूए हैं, उनमें से देखता है I burrow down into the covers, जो covers हैं, जो चादर है, उसके अंदर मैं अपने आपको ढख लेता हूँ To get away, but the light follows me उस से बसने के लिए, सन लाइट से बसने के लिए मैं चादर को ओड लेखता हूँ लेकिन जो लाइट है, प्रकास है, सूरी की रोशनी है, वो मेरा पीछा करती है So I give up, इसलिए मैं उस चीज को छोड देता हूँ, और जाग जाता हूँ, उठ जाता हूँ Throw back the covers, और मैं चादर को फैंकता हूँ, and run और दोडता हूँ to Grandpa's room दादा जी के कमरे की तरफ दोडता हूँ The sun wakes Grandpa differently, from the way it wakes me जिस तरीके से सूरी मुझे जगाता है, वैसे दादा जी को नहीं जगाता है दादा जी को जगाने का दूसरा तरीका है He says it touches him, दादा जी कहते हैं कि सूरी की रोशनी मुझे touch करती है Warming him awake, और उसकी गर्मा हट से मैं जाग जाता हूँ When I peek around the door, और मैं door के पास जाके जांकता हूँ Grandpa is already up and about, up and about का मतलब जागना तो दादा जी पहले से ही जाकी हुए होते है He is doing his morning exercises, वो अपनी morning exercise करते हैं Bending and stretching by the bed, bed के side में bending करते हैं और stretching करते हैं He stops and smiles because he hears me दादा जी रुकते हैं और मुश्कुराते हैं क्योंकि उन्होंने मुझे सुन लिया है Good morning John, where is Nana? Nana का मतलब होता है दादी, अमेरिका में I asked him, मैंने दादा जी से पूछा कि दादी कहा है? Don't you know, क्या तुम्हें नहीं पता? He says, दादा जी ने कहा कि क्या तुम्हें नहीं पता? Continuing with his exercises Close your eyes John and look through my eyes अपने आँखें बंद करो John और मेरी तरह से देखो I close my eyes Down below, I hear the banging of pots John ने अपने आँखें बंद की और उसको नीचे वाले फ्लोर में बरतनों का सोर सुनाई दिया And the sound of water running और पाने बहता हुआ मुझे सुनाई दिया That I didn't hear before जो कि मुझे आँखें बंद करने से पहले ये सुनाई नहीं दे रहा था Nana is in the kitchen, making breakfast, I say John ने कहा कि जो दादीची हैं वो नीचे रसोई घर में हैं और breakfast बना रही है When I open my eyes again, I can see grandpa nodding at me जब मैंने आँखें खोली, जब John ने अपने आँखें खोली तो दादा जी अपने गर्दन हिला के हामी भर रहे हैं कि हाँ दादी जी तुम्हारी नीचे हैं और वो breakfast बना रही है He is tall with dark hair जो दादा जी हैं वो tall हैं और उनके जो hair हैं वो dark हैं गहरे हैं His eyes are sharp blue और उनकी आँखें sharp blue हैं Even though they are not sharp seeing जबकि वो उन आँखों से देख नहीं सकते I exercise with grandpa John है वो अपने दादा जी के साथ morning exercise करने लगता है One, two says grandpa three, four Wait, रुको, I cry John कहता है रुको दादा जी I am still on one, two अभी मैं पहली और दूसरी exercise कर रहा हूं When grandpa is on three, four जब दादा जी ने three और four तक count कर दिया तब तक John सिर्फ पहली और दूसरी exercise पर ही था Then उसके बाद में I try to exercise with my eyes closed John उसके बाद में अपने आँखें बंद करके exercise करने की कोशिस करता है I fall sideways और जोन एक तरफ गिर जाता है Three times, तीन बार Grandpa laughs as he hears my thumps on the carpet और कार्पेट की उपर, कालीन की उपर मेरे गिरने की आवाज से दादा जी हैं वो हसते हैं Breakfast calls Nana from downstairs नीचे वाली फ्लोर से Nana है वो आवाज देती हैं कि Breakfast ready है आजाओ खालू I smell eggs frying, says Grandpa दादा जी कहते हैं कि मुझे eggs हैं वो fry होते हुए smell हो रहे हैं उनकी सुगंद आ रही है He bends his head close to mine and buttered toast दादा जी, जोन के कान के पास जाते हैं और शिर के पास जाते हैं और धीरे से कहते हैं and buttered toast और toast है, double roti है जिन पे butter लगी हुई है ये मुझे smell आ रही है ये कौन कहते हैं, दादा जी कहते हैं किसको? जॉन को The wooden banister on the stairway stairway का मतलब सीडियां सीडियों के साथ में जो लगी हुई banister है railing है, जो कि wooden है जो लकडी की बनी हुई railing है has been warned वो घिस गई है, smooth और घिस कर smooth हो गई है from grandpa running his fingers up and down क्योंकि काफी सालों से दादा जी उसके उपर fingers running करते हुए उपर जाते हैं और नीची जाते हैं I walk behind him मैं उनके पीछे पीछे चलता हूँ My fingers following grandpa's path जैसे जैसे दादा जी का रास्ता है दादा जी अपने अंगूलियों को टच करते हुए railing को पकड़ के नीचे जाते हैं वैसे ही मजाता हूँ We go into the kitchen और हम रसोई घर में जाते हैं I smell flowers says grandpa दादा जी कहते हैं कि मुझे foolों की सुगंधी आ रही है What floors? I asked मैंने पुछा कि दादा जी बताओ कौन से fool है He smiles He loves guessing games वो मुस्कराते हैं क्योंकि उनको guess करने वाले जो games होते हैं वो उनको पसंद है Not violets जो bangli रंके fool होते हैं वो नहीं है Not peonage और जो peonage हैं वो भी नहीं है Carnations I cry मैंने कहा कि क्या ये Carnation है I love guessing games too जोन कहता है कि मुझे भी guess करने वाले games अच्छे लगते हैं Silly grandpa laughs Merry gods Right nana दादा जी कहते हैं कि ये Carnations वाले flower नहीं है ये कौन से flower है Merry gods हैं जिनको हम हिंदी में गेंदे का fool भी बोलते हैं या फिर गेंदा That is too easy smiles nana जो दादी जी हैं वो smile करती हैं और वो कहती हैं कि ये तो भहुत आसान है As she puts two plates of food in front of us दादे जी खाने की दो plates हमारे सामने रखती हैं It is not at all easy I protest जोन कहता है कि ये इतना भी ज्यादा easy आसान नहीं है How can grandpa tell दादा जी को ये कैसे पता चलता है All the smells mixed together in the air क्योंकि हवा में सारी जो smells हैं वो सारी की सारी mix हो जाती हैं मिल जाती हैं Close your eyes, John says nana Nana कहती हैं कि John अपने आँखें बंद करो Tell me what your breakfast is मुझे बताओ कि तुमारा breakfast क्या है I smell the eggs I smell the toast I say John ने कहा कि मुझे eggs की और toast की smell आ रही है My eyes closed and something else और John की आँखें बंद हैं और वो कहता है कि कुछ और है जो smell कर रहा है जिसकी सुगन्थी आ रही है The something else doesn't smell good और जो अलग चीज है उसकी smell अच्छी नहीं है That something else says Nana with a laugh is the merry gods जो तुम कह रहे हो कि जो अच्छी smell नहीं आ रही है वो merry gods हैं केंदे के fool है When he eats Grandpa's plate of food is like a clock जब दादा जी खाते हैं तो उनकी जो plate है वो एक घड़ी की तरह से होती है और दादी जी बताती है कि कहां पर क्या रखा हुआ है Two eggs at nine o'clock जहां घड़ी में नो बजते हैं वहां पर दो अंडे रखे हुए Toast at two o'clock और जहां पर दो बजते हैं वहां पर Toast रखा हुआ है Says Nana to Grandpa जो दादी हैं वो दादा जी को कहती है इससे दादा जी को खाने में आसानी हो जाती है क्योंकि वो देख नहीं सकते And a dollop of jam और जो थोड़ा सा jam है वो रखा हुआ है A dollop of jam I tell Grandpa at six o'clock और जो jam का थोड़ा सा हिस्सा है वो कहां रखा हुआ है जहां पर छे बजते हैं वहां पर रखा हुआ है I make my plate of food at clock 2 John है वो भी अपनी plate को एक clock की तरह से बना लेता है जैसे कि दादा जी की plate है And eat through Grandpa's eyes और जैसे दादा जी खाना खाते हैं वैसे ही वह भी खाने की कोजिस करता है After breakfast, I follow Grandpa's path through the dining room to the living room to the window that he opens to feel the weather outside Breakfast करने के बाद में जैसे जैसे दादा जी जाते हैं उनके पीछे पीछे जोन भी जाता है Dining room से होता हुआ living room में और उसके बाद में एक window जिससे की दादा जी बाहर का जो मौसम है उसको feel करते हैं To the table और उसके बाद में table पर बैठते हैं Where he finds his pipe And to his cello in the corner जहां पर corner में, corner में उनका cello पड़ावा है Cello एक वाद ये अंतर होता है जिसको बजाते हैं संगीत के लिए और pipe पाइप के लिए हम बोलते हैं चिलम जिनसे बुड़े लोग हैं वो तमभाखों के अगरा पीते हैं Will you play with me, John? He asks दादा जी कहते हैं कि क्या तो मेरे साथ इस cello को बजाओगे He tunes our cellos without looking दादा जी हैं वो बिना देखी ही cello को बजा लेते हैं I play with a music stand and seats of music before me मैं जब बजाता हूँ तो music stand के आप सिकता होती है और मेरे सामने जो seats होती है उनके उपर music है वो लिखा रहता है उसके बाद में मैं बजाता हूँ I know all about musical notes जो उनको musical notes के बारे में सब कुछ पता है I see them on the music seats Grandpa plays them लेकिन Grandpa दादा जी उसको बजाते हैं They are in his fingers जो notes हैं वो दादा जी के fingers में है For a moment कुछ शन के लिए I close my eyes and play through Grandpa's eyes और मैं जैसे दादा जी बजाते हैं उस तरीके से बजाने की कोशिश करता हूँ My hand slides up and down The cello neck The cello neck के उपर मेरी हाथ है वो up और down slide करते है But with my eyes closed लेकिन जब मैं आँखें बंद कर लेता हूँ My bow वो मतलब bow stick Falls from the string जो तार हैं सेलो के उससे मेरी जो stick है वो नीचे किर जाती है Listen Sage Grandpa जी कहते हैं सुनो I will play a piece I learnt when I was your age जब मैं तुम्हारी उमर का था तब मैंने थोड़ा सा संगीत है वो सीखा था मैं उसको बजाता हूँ तुम सुनो It was my favorite और ये जो music है वो मेरा favorite है He plays the tune while I listen दादाजी है वो tune बजाते हैं और जोन सुनता है That is the way Grandpa learns new pieces by listening सुन सुन के ही दादाजी नही चीज़ों को सीखते हैं Now says Grandpa let's do it together दादाजी कहते हैं कि चलो साथ में इस चेलो को बजाते हैं That is fine says Grandpa as we play ठीक है दादाजी कहते हैं जैसे चीज़े हम आगे बजाते हैं Later उसके बाद में Nana brings out her clay to sculpt my grandpa's head दादी जी हैं जो clay लेके आते हैं मिट्टी लेके आते हैं ताकि वो sculpt कर सकें मुर्ती बना सकें किसकी दादाजी का जो सिर है उसकी मुर्ती बना सकें sit still, see grumbles grumble का मतलब गडगडाना जोर से कुछ बात बोलना दादी जी कहते हैं दादाजी को कि आप स्थिर होके बेट जाए I want, he says, imitating her grumbly voice, making us laugh दादी जी, दादाजी हैं वो दादी की बात को कोपी करते हैं और उन्हें की बात को दोहराते हैं और गडगडा के बोलते हैं, जोर से बोलते हैं, I want मैं स्थिर होके नहीं बेट हूँगा और वो सब लोग हसने लगते हैं While she works, जब दादी जी काम करती हैं मुर्ती बनाती है Grandpa takes out his piece of wood वो अपने जो लकडी का टुकडा है उसको बाहर निकालते हैं He holds it when he is thinking और जब वो सोचते हैं, वो उसको पकड़के रखते हैं His fingers move back and forth across the wood और उनकी जो fingers हैं, वो उस wood के आगे और पीछे move करती हैं Making smooth paths like the one on the stair banister और उससे, उस wood के उपर जो smoothness आ गई है, क्योंकि वो उससे उपर और निचे हाथों से रगड़ते रहते हैं जैसे कि जो खिड की जो चीडियों के उपर जो railing लगी है वो smooth हो गई है, वैसे ही ये जो लकडी का टुकडा है वो भी जो pipe है, जिलम है, वो भी smooth हो गई है The river is up, says Nana दादी जी कहती हैं कि रात को बारिस हुई थी, उससे नदी का पाने है, वो उपर आ गया है Grandpa notes a salt note दादा जी थोड़ा सा सिर हिलाते हैं It rained again last night, पिछली रात को भी बारिस हुई थी Did you hear the gurgling of the rain in the gutter? दादी जी कहती हैं, दादा जी कहते हैं कि क्या तुमने नाले के अंदर जो पाने के कल-कल धवनी के आवाज सुनी थी When Nana has finished working, Grandpa runs his head, hand over the sculpture जब दादी, दादा की मुर्ती बनाने का काम पूरा कर चुकी होती हैं तो दादा जी कुस मुर्ती के ऊपर अपना हाथ है, वो run करते हैं His fingers are soft and quick like butterflies दादा जी की जो fingers हैं, वो soft हैं और butterfly की तरह से quick हैं It looks like me, he says surprised दादा जी चकित हो जाते हैं और कहते हैं कि यह जो मुर्ती है, वो same to same मेरे जैसे ही लग रही है My eyes have already told me that it looks like Grandpa But he shows me how to feel his face with my three middle fingers And then the clay face जो उनको पहले ही पता लग गया था कि जो मुर्ती है, वो बिलकुल दादा जी की तरह से लग रही है लेकिन दादा जी दिखाते हैं कि कैसे वो उनके चहरे को feel कर सकता है पहले जोन की बीच वाले तीन अंगुलियों को दादा जी अपने मुह पर रखते हैं और उसके बाद में जो clay का बना हुआ face है उसके उपर रखते है Pretend your fingers are water, he tells me दादा जी कहते हैं कि जोन तुम ये मान लो कि तुम्हारी तीनों fingers है वो पानी है My waterfall fingers flow down his clay head Feeling the spaces beneath the eyes like little pools Before they flow down over the cheeks It does feel like grandpa और जब जोन ने अपने अंगुलियों को मुह के उपर रखा तो उसको एकदम से दादा जी का चहरा ही वो feel हुआ This time my fingers tell me और इस समय जोन को उसकी fingers ने बताया कि ये जो चहरा है वो जो मुर्ती है वो दादा जी की है Grandpa and I walk outside दादा जी और मैं बाहर निकले Through the front yard, सामने वाले याड से हो करके and across the field to the river और सामने वाले खेत को पार करके हम नदी के किनारे गई Grandpa has not been blind forever दादा जी हमेशा से blind नहीं थे कुछ समय पहले ही वो blind हुए है He gently takes my elbow as we walk दादा जी मेरी elbow को कोनी को पकड़ लेते हैं जैसे जैसे हम चलते हैं So that I can help show him the path ताकि मैं रास्ता उनको बता सकूँ I feel a south wind, says Grandpa दादा जी कहते हैं कि मुझे south से आने वाली हवा महसूस हो रही है ऐसा लग रहा है कि जो हवा है वो south से आ रही है I can tell which way the wind is blowing because I see the way tops of the trees lean मैं बता सकता हूँ, मैं देख सकता हूँ कि हवा किस तरफ बह रही है क्योंकि मैं पेडों का जो top है, सबसे ऊपर का हिस्सा है मैं उसको देख सकता है कि वह किस तरह जुका हुआ है Grandpa tells by the feel of the meadow grasses and by the way his hair blows against his face Dada Ji है वो दो तरीके से बता सकते है एक तो जो meadow grass है, घास के मेडानों का जो घास है वो किस तरीके से बह रही है, किस तरीके से उनका जुकाव है और दूसरा अपने बालों से वो बता सकते है कि उनकी बाल है, वो किस तरफ है, वो बह रही है when we come to the river bank जब हम नदी के किनारे आ गए पहुँच गए I see that Nana was right कि दादेची है वो सही खह रही थी the water is high नदी में पानी है वो उपर आ गया है and has cut in by the willow tree और जो willow tree है वहां तक पहुँच गया है it flows around and among the roots of the tree making paths और जो पानी है वो जो willow tree है उसकी roots में से होकर के बह रहा है I see a black bird with red patch on its wings sitting on a tree मैंने black bird को देखा जिसमें red patch लगे हुए हैं without thinking पिना सोचते हुए I point my finger मैंने अपने finger के finger से उसके तरफ इसारा किया और कहा what is that bird grandpa I asked excitedly और मैं excited होकर के दादा जी से पूछा कि यह जो bird है यह जो पक्षी है वो कून सा है क्रॉंक एरी the bird calls to us अब bird है वो चिर्प करती है चहकती है और कहती है क्रॉंक एरी a red winged black bird says grandpa promptly दादा जी है वो तुरंत कहते हैं कि इस चिर्या का नाम है red winged black bird he can't see my finger pointing but he hears the song of the bird दादा जी को यह नहीं पता कि मैंने finger को किस तरफ point कर रखा है लेकिन दादा जी उस चिर्या को सुन सकते हैं दादा जी कहते हैं कि इस black bird के पीछे एक sparrow बेठी है I hear a scratchy song and I look and look until I see the earth-colored bird that grandpa knows is there और मुझे थोड़ा सा scratchy, unclear और rough song सुनाई दिया और फिर मैंने देखा और मुझे एक brown color का bird दिखाई दिया जो कि दादा जी ने पहले ही पता कर लिया था Nana calls for from the front porch of the house दादी ने घर के सामने वारे बरांदे से आवाज दी Nana's made hot bread for lunch He tells me happily दादा जी कहते हैं कि तुम्हारी दादी ने bread बनाई है लंच के लिए and spice tea और मसालेदार चाई बनाई है Spice tea is his favorite दादा के जी को favorite tea है वो क्या है Spice tea है I close my eyes but all I can smell is the wet earth by the river John ने भी अपने आखें बंद की लेकिन जोन को शिर्फ जो गीली जमीन है river के पास में वूसी के smell आ रही थी As we walk back to the house grandpa stops suddenly हम जब घर वापिस आ रहे थे तो दादा जी अचानक रुक गई He bends his head to one side उन्होंने अपना सिर एक तरफ है वो bend कर लिया मोड लिया listening और सुना He points his finger upward उन्होंने अपने finger को उपर के तरफ point किया honkers he whispers और उन्होंने धीरे से कहा ये जो उपर से हैं वो honkers जा रहे हैं honkers क्या होते हैं hans होते हैं जिनको हम क्या बोल सकते हैं goose बोल सकते हैं goose का plural होता है geese geese का मतलब एक से ज़्यादा hans I look up and see a flock of geese geese का मतलब hans और flock का मतलब समोह मैंने hansों का समोह उपर देखा high in the clouds flying in a V और वो V-shape में उपर उड रही थे we walk up the path again and to the yard where Nana is painting the porch chairs grandpa smells the paint हम वापिस घर गई जहां पर बरामदे में दादी जी हैं वो बरामदे की जो chairs हैं उनको paint कर रही हैं दादा जी हैं वो उस paint को सूमते हैं what color Nana? he asks I cannot smell the color दादा जी कहते हैं कि Nana कौन सा color तुम कर रही हो क्योंकि मैं color को smell नहीं कर सकता blue I tell him smiling जोन ने कहा दादा जी ये blue color है blue like the sky जैसे आस्मा ब्लू होता है वैसा ही blue like the color of grandpa's eyes Nana says और दादी ने कहा कि तुम्हारे दादा जी की जो आखें हैं उन्हें की तरह से blue In the afternoon Grandpa, Nana and I take our books outside to read under the apple tree Afternoon में दादा जी और दादे जी और मैं अपने-पने books ले लेते हैं और apple tree के नीचे बेट कर उनको read करते हैं पढ़ते हैं Grandpa reads his book with his fingers दादा जी अपने books को fingers से पढ़ते हैं filling the raised braille dots that tell him the words उनकी जो किताब है उनमें अक्सर braille हैं उभरे हुए हैं उन्हें को feel करके दादा जी पढ़ते हैं as he reads grandpa laughs out loud जैसे जैसे दादा जी पढ़ते हैं और वो जोर्ट से हसते हैं tell us what is funny says nana nana कहते हैं कि क्या बात है क्यों हसे हमें बताओ read to us papa and he touch और जोन कहता है कि पापा means यहां पर मतलब है दादा जी हमें बताइए हमारे लिए पढ़िए आप इसको nana and I put down our books to listen दादी जी ने और मैंने अपने books को नीचे रख दिया ताकि हम दादा जी की बात को सुन सके after supper supper का मतलब रात का आखरी खाना after supper grandpa turns on the TV दादा जी है वो TV को on करते है I watch but grandpa listens मैं देखता हूं और दादा जी सुनते है and the music and the words tell him when something is dangerous or funny, happy or sad और सब्दों से ही पता चलता है कि जो TV में क्या चीज़ चल रही है कोई खतरनाक चीज है, funny चीज है happy चीज है या फिर sad है somehow grandpa when it is dark और जैसे तैसे करके दादा जी को पता चल जाता है कि अंधेरा हो गया है रात हो गई है he takes me upstairs and tucks me into bed दादा जी मुझे उपर मेरे bedroom में ले जाते हैं और मुझे मुझे bed पे सुला देते है he bends down to kiss me his hands filling my head वो मुझे किस करते हैं और मेरे सिर्क के उपर हात रखते है you need a hair cut he says वो कहते हैं कि जोन तुम्हारे बाल है वो बड़े बड़े हो गए है तुम्हारे बालों तुम्हें बालों को कटाने की जरूरत है before grandpa leaves he pulls the light chain above my bed to turn out the light grandpa मेरे room से जाने से पहले lights को pull करते हैं chain को pull करते हैं खींशते हैं ताकि light है वो बंद हो जाई but he by mistake he turns it on instead लेकिन light है वो पहले से ही बंद खी और उनके pull करने से light on हो गई चालू हो गई I lie for a moment after he has gone जब वो चले गई तब मैं कुछ सण के लिए वहीं सोया रहा smiling मुस्कराते हुए before I get up to turn off the light और उसके बाद में मैं खड़ा हुआ और lights को मैंने off कर दिया then उसके बाद में when it is dark for me the way it is dark for grandpa I hear the night noises that grandpa hears और जब अंधेरा हो गया तो मैं जैसे दादाजी चीजों को सुनते हैं वैसे मैं भी रात की आवाजें सुनने लगा the house creaking घर जब चर्मरा रहा था घर में जब creaking की आवाज आ रही थी the birds singing their last song of the day और जो birds हैं वो गाना का रही थी and the wind rustling the tree outside my window और मेरे window के सामने जो trees हैं उनकी जो पत्या हैं उनमें सरसराने की आवाज आ रही थी then all of a sudden फिर अचानक I hear the sounds of gaze overhead और फिर मैंने सर के उपर से हनसों को जाते हुए सुना they fly low over the house वो घर के उपर से बहुत नीची फ्लाई कर रही थी grandpa I call softly hoping he has heard them too मैंने धीरे से बोला दादा जी honkers he calls back वो दादा जी को मेरे बात सुन गई और वो कहते हैं कि उपर से honkers जा रहे हैं go to sleep John says Nana दादी जी कहती हैं कि John सो जाओ grandpa says her voice smiles to him दादा जी ने कहा कि तुम्हारी दादी है वो smile कर रही है I test it मैंने इस चीज की जाँच की what I call to her मैंने उसको कहा दादी जी को कहा कि दादी जी आप क्या कह रहे हो I said go to sleep see answers और दादी जी जवाब देती हैं कि अभे सो जाओ she says it sternly दादी जी ने ये बात सकती से कही कटोरता से कही but grandpa is right लेकिन दादा जी हैं वो सही है her voice smiles to me I know क्यों मैं जानता हूं कि दादी जी हैं वो smile कर रही है because I am looking through grandpa's eyes क्योंकि मैं अब दादा जी के नजरिये से चीजों को देख सकता हूं सुन सकता हूं और समझ सकता हूं ये हमारा चेप्टर है आज का through grandpa's eyes मुझे लगता है कि बच्चों ये चेप्टर आपको समझ में आ गया होगा और पसंद आया होगा अब हम मिलते हैं next वीडियो में